एक समय की बात है एक काफी हरे भरे घने जंगल में मीनू चडिया एक घोंसले में रहती थी मीनू चडिया बहुती ज्यादा दयालू थी वे हर पक्षी की मदद किया करती थी सभी पक्षी मीनू चडिया को बहुती ज्यादा पसंद करते थे क्योंके मीनू चिडिया सबी पक्षियों के साथ बहुती अच्छा बरताओ करती थी जब भी जंगल में किसी पक्षी को दाना नहीं मिलता तो वे मीनू चिडिया के पास आ जाता एरे मीनू चिडिया मैंने आज बहुती मैनत करी लेकिन फिर भी मुझे दाना नहीं मिल रहा है और मैं बहुत ही भूका हूँ इस वज़े से मुझे ज्यादा मेहनत नहीं हो रही है तुम मुझे थोड़ा सा दाना दे दो ताके मैं वो दाना खाऊं तो मुझे में थोड़ी शक्ती आ जाए फिर मैं अपना दाना ढून सकूंगा एरे हाँ हाँ कबुतर भाईया मैं आपको दाना दे दूंगी क्यूंके आपने महनत करी फिर भी आपको दाना नहीं मिला अगर आप महनत ही नहीं करते तो फिर मैं आपको कभी भी दाना ना देती फिर कब उतर वहां से दाना खाकर उड़ जाता है इसी तरह मीनू चिडिया अक्सर पक्षियों की मदद कर दिया करती थी उसी जंगल में एक शातिर कालू कवा भी रहता था वे कालू कवा बहुत ही ज्यादा आल सी था औरे सुना है मीनू चिडिया पक्षियों को दाना दे देती है औरे मैं भला दाना जमा करने क्यों जाओं मैं मीनू चिडिया से जाकर दाने ले लेता हूँ इस तरह बैठे बिठाए ही मेरा पेट अराम से भर जाएगा यही सोचकर कालू काववा मीनू चिडिया के पास चला जाता है एरी कैलू काववी तुम यहाँ पर क्यों आई हो बताओ तुम्हें क्या काम है औरे मीनू चिडिया मुझे कोई काम तो नहीं है बस मुझे भूक लगी थी तो इसलिए मैं तुमसे दाना लेने आ गया हूँ एरी कैलू काववी अगर तुम्हें दाना ही चाहिए तो तुम खुद महनत करके ढूंडो मैं तुम्हें दाना क्यों दो हमें महनत करके ही दाना जमा करना चाहिए ना के दूसरों से मांगना चाहिए ये बहुती गलत बात है ओरे मीनू चड़िया दाना नहीं देना तो ना दो इस तरह मुझे जलील तो मत करो मैं यहां से जा रहा हूँ इतना कहकर कालू कवववा वहां से चला जाता है ये कालू कववा भी बहुत ही आलसी है मेनत करके दाना जमा नहीं करता है अगर मैंने आज इसे दाना दे दिया तो ये तो कभी भी जिन्दगी में दाना जमा नहीं करीगा बस इसी वज़े से कालू कववा मीनू चुडिया से बहुत ही ज्यादा जलने लगा औरे ये मीनू चुडिया अपने आपको समझती क्या है मुझे अब इसका कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा सभी पक्षियों को ये दाना दे देती है और मुझे दाना नहीं दे रही है अब मैं सोचता हूँ कि इस मीनू चुडिया के साथ क्या करना है तेखो मैं अब इस मीनू चुडिया के साथ क्या करता हूँ उस जंगल में मीनू चुडिया की बहुत ही ज्यादा इज़त थी इसलिए उसी जंगल में रहने वाली कॉमल चुडिया मीनू चुडिया से बहुत ही ज्यादा जलती थी एरी ये मीनू चिडिया की इस जंगल में बहुती ज्यादा इज़त है सभी पक्षी मीनू चिडिया को बहुती ज्यादा पसंद करते हैं पर उसकी तरह मैं भी तो एक चिडिया हूँ मुझे जंगल में सभी पक्षी पसंद क्यों नहीं करते हैं पता नहीं मुझे समझ नहीं आ रहा है इस मीनू चुडिया ने सभी पक्षियों पर ऐसा क्या जादू कर दिया है जिससे सभी पक्षी इस मीनू चुडिया को ही पसंद करते ही अब मुझे कुछ ऐसा करना होगा जिससे सभी पक्षी मीनू छुडिया को छोड़कर मुझे पसंद करें पर मैं ऐसा क्या करूँ मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है लेकिन अब मैं जल्दी इस मीनू छुडिया का कुछ न कुछ करूंगी दूसरी तरफ कालू कववा भी मीनू चुडिया से बदला लेने के लिए अपने मन में तरह तरह की योजना बना रहा था अरे क्या करूं इस मीनू चुडिया के साथ एक तो सभी पक्षी इस मीनू चुडिया को इतना पसंद करते हैं इस जंगल में कॉमल चिडिया रहती है, मैं उसे मीनु चिडिया के खिलाफ जाकर बढ़का देता हू। और फिर देखो मैं उससे क्या क्या करवाता हू। फिर कालुकवे वहां से उड़ता हुआ कोमल चिडिया के पास आकर बैठ जाता है एरे एरे कालुकवे तुम यहां पर आकर क्यों बैठ गए हो तुम्हें क्या काम है मुझसे अरे अरे कोमल चुडिया वैसे मुझे कोई काम तो नहीं है मैं तो ऐसे ही यहाँ पर आकर बैठ गया हूँ लेकिन मैं तुमसे एक बात कहना चाता हूँ हाँ हाँ बोलू कलिकवे तुम मुझे क्या कहना चाते हो औरे कॉमल चुडिया, तुम्हे मीनु चुडिया से जलन नहीं होती है, कि सभी पक्षी मीनु चुडिया को बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं, लेकिन तुम भी तो एक चुडिया हो, कोई पक्षी तुम्हे पसंद नहीं करता, तुम्हे तो उस मीनु चुडिया से बदला र मैं तुमारी मदद करने के लिए आया हूँ, मेरे पास एक उपाई है, जिससे हम मीनू चुडिया को सबक सिखा सकते हैं, अच्छा कर्लो कोवे, तो मुझे बताओ वो क्या उपाई है, ताकि हम उस मीनू चुडिया को सबक सिखा सकें, अरे हां हां कोमल चिडिया अब हम मीनू चिडिया को दाने की लालच दे के उसे अपने एक पिंजरे में कैद कर लेंगे और फिर मैं तुम्हारे उपर मीनू चिडिया जैसा ही रंग कर दूँगा तुम्हें सभी पक्षी फिर मीनू चिडिया समझेंगे और तुम्हारी इस जंगल में बहुती ज्यादा इज़त होगी इस तरह मीनू चिडिया को अच्छा सबक मिलेगा एवे हाँ कालू कोवे ये तो बहुती अच्छा उपाय है अब हम ऐसा ही करते हैं फिर कोमल चिडिया उड़ती हुई मीनू चिडिया के पास जाती है और कालू कोवा जंगल में एक जमीन पर काफी सारा दाना रख देता है एवे कोमल चिडिया तुम यहाँ पर क्यों आई हो एरी मीनू चिडिया मैं तो तुम्हें एक खुश खबरी देने आई हूँ तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, मैं अभी जाकर वहां से दाना ले लिती हूँ। फिर मीनुचिडिया उरती हुई उन दानों के पास आकर बैठ जाती है। तबी कालु कववा उपर से मीनुचिडिया पर एक पिंजरा गिरा देता है। इसलिए मीनुचिडिया उस पिंजरे में कैद हो जाती है। फिर कालू कववा कॉमल चडिया पर मीनू चडिया की तरह ही रंग कर देता है अब कॉमल चडिया बिलकुल मीनू चडिया की तरह ही दिख रही होती है अरे अब देखना मीनू चिडिया अब ये कोमल चिडिया की पूरे जंगल में कितनी इज़त होगी अब तुम बिलकुल भी इज़त नहीं कमा सकोगी अब तुम सारी जिन्दगी यहीं पर ही क्याद रहोगी और यहीं पड़े पड़े मर जाओगी अरे कलु कोवे ये बहुत ही गलत है देखना एक दिन तुमें इसका नतीज़ा जरूर भुगतना पड़ेगा अब कोमल चिडिया मीनू चिडिया के गोंसले में जाकर बैठ जाती है अब जब भी कोई भी पक्षी कोमल चिडिया से दाना मांगने आता तो वे कोमल चिडिया तो अपनी पुरानी आदत से ही मजबूर थी वे किसी भी पक्षी को दाना नहीं देती इसलिए अब कोई भी ये क्या हो गया है अब तो मैं बिलकुल मीनू चुडिया की तरह ही दिखती हूँ फिर भी कोई भी पक्षी मुझे पसंद क्यों नहीं करता है दूसरी तरफ जंगल में दो चीले मीनू चुडिया को खाने के लिए उसकी तात्मा बैठी हुई थी एरे तुमने सुना है जंगल रहूं एक काम करो तुम उस मीनू चुडिया का शिकार करके उसे यहां पर ले आओ फिर हम दोनों उसे मिलकर खाएंगे फिर वे चील कोमल चुडिया को मीनू चुडिया समझ कर उसका शिकार कर लेती है और दोनों चीले कोमल चुडिया को खा जाती है अब पूरे जंगल मे काफी दिनों से मीनू चुडिया का कुछ भी आता पता नहीं था एरी ये मीनू चुडिया का कितने दिनों से कुछ भी आता पता नहीं चल रहा है पहले ही ये मीनू चुडिया कुछ दिनों से मुझे बदली बदली जी लग रही थी जरूर कोई गड़बड़ वाली बात है चलो मैं जंगल में मीनू चिड़िया को ढूनता हूँ फिर कबूतर पूरे ही जंगल में मीनू चिड़िया को ढून रहा होता है तब ही उसे एक जगा पर मीनू चिड़िया एक पिंजरे में कैद हुई हुई दिखती है वे कबूतर जट से मीनू चिडिया के पास आकर बैट जाता है एरी मीनू चिडिया ये क्या तुम इस पिंजरे में कैसे कैद हो गई हो फिर मीनू चिडिया कबूतर को कालू कवे की सारी चलाकियों के बारे में बता देती है अच्छा मीनू चिडिया इसका मतलब उस कालू कवे ने कोमल चिडिया पर तुम्हारे जैसा रंग कर दिया था अब देखो हम सब पक्षी मिलकर उस कालू कवे के साथ क्या करते ही फिर वे कबूतर उस मीनू चिडिया को पिंजरे से आजाद कर देता है अब वे सब पक्षी मिलकर कालू कवे को ही उसी पिंजरे के अंदर कैद कर देते हैं अब कालू कवे अपनी गलती पर बहुती ज्यादा शर्मिंदा हो रहा था फिर सभी पक्षी कालू कववे को वहीं छोड़ कर चले गए और कालू कववा उसी पिंजरे में कैद होकर रह गया इस कहानी से हमें प्रेना मिलती है कि हमें हमेशा अच्छे ही काम करने चाहिए एक समय की बात है एक हरे भरे से जंगल में मीनुचिडिया अपने बेटे सोनुचिडे के साथ अपने घर में रहती थी सोनुचिडे का ये पहला जनम दिन था जिसकी खुशी में मीनुचिडिया जंगल के सभी पक्षियों को दावत देना चाह रही थी लेकिन में जडिया बस यही सोच रही थी के वे ऐसा क्या बनाए जो सभी पक्षियों को खाने में बहुती ज़्यादा पसंद आये में Ensag क्या बनाओ ? जो खाते ही सभी पक्षी बहुते ज्यादा खुश हो जाए, लेकिन मुझे तो कुछ भी समझ रही हा रही पिरी हाँ, मैं इक काम करती हूँ मैं खेचडी बनाती हूँ मैं खिचडी बहुत ही अच्छी मनती हूँ वे खिचडी खाकर सभी पक्षी सेच में बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगी पिछली बार जब मिठ्चु तो तेने सभी पक्षियों की दावत करी थी तो उसने भी खिचडी मुझसे ही बनवाई थी और मैंने सबको बहुत ही अच्छी किचडी बना कर खिलाई थी इस बार भी मैं वेसी ही अच्छी थी किचडी बना कर सबको खिलाऊंगी फिर बहुत ही अच्छा लगेगा सबको चीलू और शाम में ही सभी पक्षियों की दावत है मैं जाकर किचड़ी बनाने का सारा समान जमक लेती हूँ फिर मीनू चिड़िया किचड़ी बनाने का सारा समान लेने के लिए वहां से चली जाती है रास्ते में मीनू चिड़िया कालू कवे के पास आकर बैठ जाती है मेनों चुड़िया क्या हुआ तुम इतने जल्दी जल्दी में कहां पर उड़ती हुए जा रही थी एरी हां हां कर लुकवे वे आज मुझे बहुत सारा काम है आज मेरे चोटे का जनम दिन है इसलिए आज शाम में मैंने सभी पक्षियों को दावत देने का सोचा है और मैं दावत में खिचड़ी बनाओगी इसलिए मैं खिचड़ी बनाने का सारा समान जमा करने जा रही थी इ लेकिन हाँ कालू कोवे, तुम तो अभी यहाँ पर फारिग बेटे हो, क्या तुम मेरी मदद करूगी? अच्छा, ठीक है, ठीक है मीनू चिडिया, मैं तुम्हारी मदद कर दूगा, लेकिन तुम मुझे कोई जादा मुश्किल काम मत देना, तुम्हें तो पता ही है बेरा, मुझे से बिलकूल भी मुश्किल काम नहीं होते हैं, मुझे को यासान सा ही काम दे देना ठीके ठीके कैलू कववी देखो खिचडी बनाने में दाल और चावल का इस्तेमाल होता है मैं चावल जमा करने जा रही हूँ और तुम डाल ले करा जाओ इतना कहकर मीनू चिडिया चावल जमा करने के लिए वहां से चली जाती है पिर मीनू चिडिया जब थोड़ी देर में चावल जमा करकर वापस अपने घर में आती है तो वे कालू कववी उसके घर में बैठा होता है एरी कालू कववी ये क्या तुम यहां पर क्यों बैठे हुए हो मैंने तो तुम्हें डाल लाने को कहा था लेकिन तुम तो अभी तक डाल नहीं लाए हो औरे वो मीनू चिडिया मुझे तो पता ही नहीं है के ये डाल आखर कहां से मिलती है तुमने तो मुझे ये बताया ही नहीं था के डाल ये कहां पर मिलती है तो तुम्हें क्या इस बारे में खुद बिलकुल भी कुछ नहीं पता है अच्छा छोड़ो अब तुम एक काम करो तुम नमक ही लेकर आजाओ डाल मेले कर जाती हूँ और मेलू चिडिया मुझे तो ये नमक का भी नहीं पता है आखिर ये नमक कहां पर मिलता है केलु कुवी तुम सच में बिलकुल भी काम नहीं करते हूँ अगर तुम काम करते रहते तो तुम्हें इन सब चीज़ों का जरूर बता होता है के ये सब चीज़ें कहां से मिलती है जिखना में ओँचे पह्याणों के पीछे ही नमक की कान है तुम जाओ और वहीं से ही नमक लेकर आजाओ अच्छा ठीक है ठीक है मीनुचिडिया अब तुम जाओ दाल लेने के लिए और मैं नमक लेकर आजाता हूँ फिर मीनुचिडिया वहां से दाल लेने के लिए चली जाती है रास्ते में मिर्णु चेडिया को मिठू-तोता एक पेड़ पर बैठा हुआ मिलता है मिर्णु चेडिया क्या हुआ भरी तुम इतनी जल्दे जल्दे उड़ती हुए कहा जा रही हो तुमैं कोल परिशानी है क्या तुम बहुते चिंदित लग रही हो हाँ हाँ मिठो तोते वे दरसल आज मेरे चोटे का जनम दिन है इसलिए मैं सभी पक्षियों की दावत करना चाती हूँ आज शाम में लेकिन अब समय बहुती कम है और मुझे सभी पक्षियों के लिए खिचड़ी बनानी थी बस मैं जल्दी जल्दी उसी का समान जमक कर रही ह ताके मैं जल्दी से किचड़ी बना सकू एकिन अब समय बहुती कम बचा है मिठो तोते क्या तुम मेरा अब एक काम करोगी हाँ हाँ बोलो मिनू चैनिया क्या काम है तुमारा मुझे जल्दी बताओ मैं तुम्हारा काम कर दूँगा मिठो तोते तुम सभी पक्षियों को यह बता दिना कि मैंने सभी पक्षियों की रात में दावत रखी है तभी सब पक्षि मेरी घर पर आजाएंगी हाँ हाँ मीनू चैनिया मैं तुमारा यह काम अच्छे से कर दूँगा मैं सभी पक्षियों को यह बात बता दूँगा अभी तुम जाओ और जल्दी जल्दी खचणी बनाने का समान जमा करो फिर मीनू चैनिया वहां से उड़ती हुई चली जाती है दूसरी तरफ कालू कववा अभी तक नमक जमा करने के लिए नहीं गया था अरे यह हवाय कितनी तेज चल रही है और ठंड भी कितनी है और पहाड़ों की तरफ तो बहुती जादा से त written माय चल रही होंगी नहीं भाई नहीं मैं पागल थोड़ी हूँ जो इतनी ठंड में नमक लेने के लिए जाओंगा वे मीनू चिडिया ही पागल है वे आएगी तो मैं उसे ही नमक लेने के लिए भेज दूँगा मैं तो नहीं जाने वाला नी ठंड हो रही है एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर थोड़ा आराम कर लेता हूँ फिर थोड़ी देर के बाद जब मीनू चिडिया दाल लेकर घर में आती है तब भी कालू कवा उसी के घर में बैठा होता है कालू कवी वा तुम कबसे इतने पुर्तिले हो गए हो तुम मुझसे पहले ही नमक जमा करके लिए हो औरे नहीं नहीं मीनू चिडिया मैं तो नमक जमा करके नहीं लाया क्योंके मेरी उमर तुमारी उमर से बहुत ही ज़्यादा है मेरे परों में अव्वे जान नहीं रही है कि मैं उन परों से उड़कर इतनी ठंड में नमक जमा करने के लिए जा सकूँ इसलिए मैं यहाँ पर अराम कर रहा था और तुम ही अब नमक जमा करने के लिए चली जाओ मुझे कोई और काम दे दो मैं वे काम कर लूँगा एरी केलू कवे इतने भी कोई ठड़ नहीं है अब बाहर चलो अच्छा तुम अब एक काम करो तुम हरी मिर्चे लेकर आजाओ क्योंकि मिर्चे भी खिच्डी के अंदर डलती है और मैं नमक जमा करके आजाती हूँ फिर मीनू चेडिया वहां से नमक जमा करने के लिए चली जाती है औरे ये मिर्चे तो मिठ्टू तोते के घर की तरफ मिलेंगी वहां पर बहुत सारी मिर्चे होती है लेकिन उसका घर तो बहुत ही ज़्यादा दूर है मैं वहां तक कहां उड़ता हुआ जाओंगा मुझे तो बहुत ही आला सा रहा है नहीं नहीं छोड़ो ये काम भी बहुत मुश्किल है मैं मीनू चोड़िया से और कोई असान काम माग लूँगा और मैं उससे कहूंगा कि वह मिर्चे भी खुजी ले आए दूसरी तरफ मीनू चिड़िया को दुबारा से रास्ते में मिठू तोता मिलता है मिठू तोते तुमने सभी पक्षियों को बोल दिया ना कि मैंने सभी पक्षियों के अपने घर पे दावत रखी है हाँ हाँ मीनू चिड़िया मैंने सभी पक्षियों को ये माद बता दी है तुम बिल्कुल भी चंता मत करो सब पक्षी तुमारे घर पर आ जाएंगे लेकिन क्या हुआ अभी भी तुम बहुत ज्यादा चिंतित लग रही हो अगर कोई और काम है तो मुझे बताओ मेरी मदद करवा रहा है नहीं नहीं मीनू चिडिया, मैं कालू कववा ऐसा ही है, मैं किसी की भी मदद नहीं करता है, मैं बहुत जादा ही हाल सी है, मैं कुछ भी काम नहीं करेगा देखने ना तुम, और मैं तुम्हें ऐसा ही चक्कर देता रहेगा, चलो मीनू चिडिया, अभी जल्दी तुम जिस का काम के लिया जा रहे थी उस काम के लिया जाओ फिर मीनु चिडिया वहां से उड़ती हुई चली जाती है फिर अब जब मीनु चिडिया दुबारा से घर में आती है तो अभी भी कालुकवा उसके घर में ही होता है एरी कालुकवे तुम तो अभी भी यहापर बेटे हूँ कानीदेना, मैं उनमें से कोई powerfulORA काम कर लूँगा। तुम जाओं और मिठुड़ो तोत मिर्चे लेकर आजा। फिर मीनू चेडिया वहां से मिर्चे लेने के लिए चलि जाती है। और थोड़ी देर के बाद मीनू चेड़िया मिर्चे लेकर वापस आ जाती है फिर मीनू चेड़िया आग पर खिचड़ी तयार करने लगती है उस खिचड़ी की खुश्बू बहुत ही अच्छी आ रही थी एरी केलू केवी अब तुम इस खिचड़ी को यहाँ पर बैठ कर देखो मैं खिचड़ के लिए थोड़े बहुत गरम मसाले लेने के लिए चल रही हूँ फिर मीनू चेड़िया वहाँ से गरम मसाले लेने के लिए चली जाती है दूसरी तरफ कालू कवे को उस खिचड़ी की खुश्बू बहुत जादा अच्छी लग रही थी और यह खुश्बू तो कितनी के कालू कवा रुख ही नहीं पाता है वे सारी की सारी खिचड़ी ही का जाता है औरे ये क्या हो गया है मुझसे ये तो मैंने सारी की सारी खिचड़ी खा ली है मीनू चेड़िया मुझ पर बहुत जागा घुस्ता करेगी अप मैं काम करता हूं मैं यहाँ पर सोजाता हूं म मैं कहूंगा मुझे तो पता ही नहीं है क्या उसके खिचड़ी कौन खा गया है। फिर कालू कववा वहाँ पर सो जाता है। फिर थोड़ी देर बात सभी पक्षी आ जाते हैं। मीनू चड़ियां कालू कववे से पूछती है। एरे कालू कववे ये खिचड़ी कहा पर चली गई। मैंने तुमें कहा था कि तुम यहाँ पर बैठकर खिचड़ी को देखो और तुम सो गए हो। देखो अब ये खिचड़ी पता नहीं कहा चली गई है। औरे मीनू चुडिया लगता है कोई इस खिचडी को चुरा कर ले गया है लेकिन हम क्या कर सकते हैं इसमें फिर थोड़ी देर के बाद कालू कवे के पेट में बहुती ज़्यादा दर्ध होने लगता है चुझके उसने बहुत सारी खिचडी खाली थी उस दर्ध के मारे कालू कवे के मूँ से निकल ही जाता है औरे ये मुच्चक इतनी बड़ी गलती हो गई है मैंने इतनी सारी खिचडी खाली है अब मेरे पेट में कितना दर्ध हो रहा है सभी पक्षी ये बात सुनकर कालू कवे पर बहुती ज़्यादा गुसा होते हैं और उसे खुब खरी खोटी सुनाते हैं इस कहानी से हमें प्रेना मिज़ती है कि लालच बहुती बुरी बला होती है